Hello भाई, welcome back to my channel. तो भाई आज ना मैं आपका सबका एक डाउट क्लियर कर दूंगा कि FRONX की सेफ्टी क्या रहने वाली है। तो भाई सबको डाउट है, कोई बोलता फोर स्टार है, कोई बोलता फाइव स्टार रेट स्कोर करेगी, कई तो बोलते भाई इसका भी जीरो स्टार दो स्टार ही आएंगे। तो भाई आज मैं इस वीडियो में वही आपके सारे डाउट क्लियर कर दूंगा कि भाई ये कितने स्टार स्कोर कर सकती है। देखो करना कितना है कितना नहीं करेगी वो अभी अपन बोल नहीं सकते, क्योंकि कोई आया ही नहीं है इसका अभी तक कोई क्रैश टेस्ट वगैरह, जो कि अभी भारत एनकैप बना है तो वो उसमें उसका टेस्ट होगा, तो शायद उसमें कुछ स्कोर कर दे तो कर दे, ठीक है भाई। बट एक उम्मीद अपन लेके चल सकते हैं कि हाँ इतना स्कोर कर सकती है, वो भी ऐसे नहीं कि सिर्फ उम्मीद, उसके लिए अपने पास कुछ वैलिड प्रूफ बोल सकते हैं या फिर वैलिड अपने पास REASON हो सकते हैं कि क्यों अपन को लगता है ये फोर या फाइव STAR SCORE कर लेगी। तो भाई मैं ऐसा क्यों बोलता हूँ, मैं इसलिए बोलता हूँ भाई एक तो इस ये थोड़ी फील होती है हैवी वगैरह, ये सब मैं आपको पहले बता चुका हूँ, तो मैं बार बार तो बोल के आपको बोर करूँगा नहीं। तो भाई अभी मैंने एक चीज़ नोटिस करी, ठीक है भाई, मैं गूगल कर रहा था तो मैंने देखा इसकी जो आउटर सीट मेटल है, जो मोटाई होती है ऊपर की सीट की, उसके ऊपर मेरा ध्यान गया, ठीक है भाई। अब भाई देखो मारुति की गाड़ियाँ लो स्कोर ही उसकी सीट मेटल की वजह से ही करती है, हमेशा देख लो उसकी जो सीट मेटल की क्वालिटी है ना वो इतनी पतली है कि भाई वो भिड़ते ही वो पिचक जाती है, इसलिए मेरे को लगता है कि ये हमेशा जीरो स्टार टू स्टार पे रह जाती है, ठीक है भाई। स्ट्रक्चर वाइज ये सेफ है, क्योंकि जो मारुति BALENO की पुरानी जनरेशन थी ना भाई वो थ्री स्टार रेटेड थी, जबकि आपने उसके एक्सीडेंट देखे भाई वो बाइक से साइकिल से भिड़ के पिचक जाती थी, ठीक है भाई। तो आप उससे अंदाज़ा लगा लो कि भाई अगर वो बाइक से या साइकिल से भिड़ के भी पिचक रही है फिर भी थ्री STAR SCORE कर रही है, तो स्ट्रक्चर में कोई कमी नहीं है। और सेम स्ट्रक्चर पे ये बनी है, इवन उसमें कुछ अपग्रेड ही करा है इस वाले स्ट्रक्चर में उसमें, ठीक है भाई। तो अभी लेकिन FRONX में अब उसकी आउटर सीट मेटल एक तो हैवी कर ही दी, अब ठीक है। अब मैं उसकी आपकी थिकनेस बताता हूँ, उसकी मोटाई बताता हूँ कितनी है। तो भाई इसके लिए अपन समझते हैं जो ब्रेजा थी ना, ओल्ड जेन ब्रेजा, जिसको अपन विटारा ब्रेजा भी बोलते हैं, ठीक है भाई, अपन उसका एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है भाई। तो अभी देखो ब्रेजा में क्या सीन था, ब्रेजा की जो आउटर, वो आपको सबको पता है, वो फोर स्टार रेटेड गाड़ी है, उसमें कोई डाउट नहीं है। मारुति की इकलौती I guess India में बनी फोर स्टार रेटेड गाड़ी है विटारा ब्रेजा, और अभी वाली ब्रेजा का अपन बोल नहीं सकते, उसका भी अभी कोई क्रैश टेस्ट आया नहीं है, ठीक है भाई। लेकिन अब देखो उसकी वो फोर स्टार रेटेड थी, ठीक है, उसका प्लेटफॉर्म अलग था, बट उसकी जो थिकनेस थी ना भाई सीट मेटल की, वो थी zero point eight M M to one M M, ठीक है भाई। ये मैं कुछ नहीं बोला, आपको गूगल पे सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है भाई। लेकिन अभी अपन बात करते हैं FRONX की थिकनेस की। भाई FRONX में आपको 1.2 टू 1.3 एम एम की थिकनेस मिलती है, मतलब ब्रेजा से भाई पॉइंट तीन एम एम आपको ज़्यादा थिकनेस मिलती है, ठीक है भाई, जो कि कम नहीं होती मेरे ख्याल से। अगर आपको एक फोर स्टार रेटेड गाड़ी से भी ज़्यादा थिकनेस गाड़ी की सीट मेटल में मिल रही है ना, तो that means भाई अभी I don't know, देखो वो तो टाइम बताएगा कि कितना क्या स्कोर करेगी ये FRONX. लेकिन भाई अगर अपन इन सब चीज़ों को देखें ना कि हाँ चलने में गाड़ी हैवी लगती है, बोनट उठाते हैवी लगती है, दरवाजे भारी फील होते हैं, इतना सब अपग्रेड कर दिया मारुति ने, जबकि पहले आपने देखा BALENO थी, ठीक है, पुरानी वाली BALENO की बात कर रहा हूँ, वो भाई पिचक जाती थी साइकिल से भी, और उस पुरानी सारी गाड़ियों की यही हालत है। ओके भाई, फिर भी भाई आप देखो वो थ्री स्टार रेटेड स्कोर थी, और आपने ऑल्टो तो देखी होगी पुराने वाली, भाई वो पुराने वाली ज़ीरो स्टार रेटेड थी, लेकिन अभी उसकी सीट मेटल भी अपग्रेड किया भाई, वो दो STAR SCORE कर दी, जबकि पुराने वाली जो स्विफ्ट है ना वो एक STAR SCORE करी है अभी, एक या शायद ज़ीरो STAR SCORE करा उसने। तो भाई मारुति ने ना अपने नए प्रोडक्ट में अपग्रेड तो करा है, इतना तो मैं श्योर हूँ। अब आपने देख लिया सीट मेटल जो मारुति का सबसे बड़ा ड्रॉबैक था ना, उसमें उसने भाई कितना एम एम ज़्यादा कर दिया, आपने खुद ने देखा इस चीज़ को। और ये मैं खुद से बना के नहीं बोल रहा, आपको गूगल पे सब कुछ मिल जाएगा। और सॉरी थोड़ी बहुत विंड नॉइज़ आपको आ रही होगी। तो भाई अगर आपको अभी कोई जब तक क्रैश टेस्ट ना ये बोले ना कि भाई ये टीन का डब्बा है, ये वो है वो है, तो भाई आप उनको सीधा बोलना भाई ये देख फोर स्टार रेटेड गाड़ी से ज़्यादा थिकनेस है इसकी। और ये मैं आउटर थिकनेस की बात कर रहा हूँ, जो शीट मेटल की थिकनेस होती है उसकी बात कर रहा हूँ मैं, ऐसे कोई हवा में नहीं बोला। आपको गूगल पे मिल जाएगा one point two one point three M M आपको इसकी आउटर शीट मेटल क्वालिटी आराम से मिल जाएगी भाई। तो आई होप आपका एक डाउट क्लियर हुआ होगा कि क्यों मैं बोलता हूँ कि MARUTI SUZUKI FRONX आराम से भाई ये four to five star score कर लेगी। ठीक है भाई, तो आई होप आपको वीडियो थोड़ा इन्फॉर्मेटिव लगा हो, थोड़ा पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट में बताइए आपकी कोई और क्वेरी हो वीडियो से रिलेटेड, या आपको किसी चीज़ पे वीडियो चाहिए तो वो भी आप बता सकते हैं। मेरे अगर पॉसिबल हुआ तो मैं वो वीडियो बना देता हूँ इंस्टेंटली एक दिन या दो दिन बाद में। ठीक है भाई, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।